बूर्णिंग स्टूरंट्स एंड वल्कम टू दे हिंदी ओनलाइन लेक्चर ऑफ स्टैंडर्ड फिप्थ सू प्रबाद छात्रू हिंदी ओनलाइन लेक्चर में कक्षा पाचवी के सबी विध्यार्थियों का फिर से एक बार स्वागत है स्टूरंट्स फाइनल एक्साम का पॉर्षन फिनिश हो चुका है जो पुक नमबर फोर में लेसंस है उनका अध्यान समाप्त हो चुका है चिल्डरंट्स आज के ओनलाइन लेक्चर में हम इन सभी पार्ट का रिवीचन करेंगे तो आप सबी विध्यार्थी हिंदी पाठ्य पुस्तक निकालिए फिर हम शुरुवात करेंगे अध्यान के लिए अर्थात बच्चो जिस पाठ का हम लोगों ने पहले से ही अध्यान किया है उसे फिल से एक बार रिवाइस करेंगे तो सबसे पहले हमने अध्यान किया कविता क्रमांक 11 वीरो को प्रणाम जिसके कवी है रमेश दिक्षित पुरुष्ट क्रमांक 40 पेच नबर 40 पढ़ो और गाउ कविता क्रमांक 11 वीरो को प्रणाम सबसे पहले मैं इस कविता का वाचन कर रही हूँ, आप सभी विध्याति ध्यान पुर्वक सुनिये देश की मिट्टी का कंकन है जिने प्रांड से प्यारा, प्रणाम ऐसे वीरो को सो सो बार हमारा यहां ऐसे धरती है जहापर गंगा जमना भैती देश पर मर मिटने की हरधम धून सी रहती यहाँ ऐसी धर्ती है जहाँ पर गंगा जमना बहती देश पर मर मिटने की हरधम धून सी रहती वीरों के बलिदान से चमका हिंद वतन का तारा नमस्कार एसे वीरों को सो सो बार हमारा नमस्कार एसे वी रोगों, सो सो बार हमारा यहाँ आजादी नहीं मिली है हमें किसी से भीक में सीखा हम लोगों ने कुछ तो प्राणा अरपन की सीख में यहाँ आजादी नहीं मिली है हमें किसी से भीक में सीखा हम लोगों ने कुछ तो प्राणा अरपन की सीख में, देश की मिट्टी का कणकन है जिने प्राण से प्यारा, प्रणाम ऐसे वीरों को सो सो बार हमारा, कवी रमेश दिक्षित. चिल्डरन्स, इस कविता का मुख्य भाव उद्धेश यही है कि देश भक्ती और देश प्रेम की भावना जगाना. बच्चों, कई ऐसे वीर भारत देश को मिले है जिनको देश की मिट्टी का कणकन प्राण से भी प्यारा था, यानि कि उनके जान से भी प्यारा था. और ऐसे वीरों को हमारा सो सो बार प्रणाम है ऐसे कवी यहाँ पर कहते हैं प्रणाम अर्थात नमस्कार वीर अर्थात बहादूर पराक्रमे अब भारत देश ऐसी धरती है जहाँ पर गंगा जमना जैसे नदिया भेती है यहाँ पर जो वीर है उन्हें देश पर मर मिटने की हरतम धून सी लगी रहती है धून अर्था लगन और इनी वीरों के बलितान से आज हिंद वतन का तारा सारी दुनिया में चमक रहा है जैसे वीरों को सो सो बार प्रणाम हमारा ऐसे कवी यहाँ पर कहते है अब कवी कुछ इस प्रकार कहते है कि यह जो आजादी है जो पतंत रता है वो हमें किसी से भीक में नहीं मिली है क्योंकि वीरों ने अपना पलिदान दिया है और इसी आजादी के लडाई ने हमें प्राणार पन की सीख दी है और जिन वीरों ने देश को अपने जान से भी अधिक प्यार गिया है उन्हें मिट्टी का हरेकन प्राण से भी प्यारा है उन्हीं वीरों को यहां सो बार प्रणाम किया है तो छात्रों हमने कुछ इस प्रकार इस कविता का अध्यन किया था कविता के बाद हमने अध्यन किया है पाट क्रमां को बारह सपूत पेच नमबो फोटी वन पढ़ो, समझो और दोहराओ बच्चो यहाँ पाट एक कहानी है जिसके द्वारा हमें सीख मिलती है कि ग्यान और बल से भी करतव्या और सेवाचे से सदकून मनुष्य को श्रेष्ट बनाते है जो हमने अध्यान द्वारा यह जाना की बहुत पुरानी बात है फुलेरा नामके गाउ था जोकी आदर्श काउ माना जाता था गाउ में हर तरफ स्वच्छता थी गाउ की गलियों में नियमित रूप से जाडू लगाई जाती थी नालिया रोसाफ के जाती थी लिपाई पुताई करके घर आंगन सुन्दर रखा जाता था परिसर में बड़ी संक्या में पेड़ पोदे थे कुए का पानी निर्मल रखने के लिए आवशक सावधानिया बरती जाती थी पनघट स्वच्छ और सुसच्ची था बच्चो आदर्श इस शब्द का अर्थ है अलू करन करने योग्या स्वच्छता याने सफाई परिसर इस शब्द का अर्थ है आसपस की जगा पानी भरने का स्थान घाट और सुसच्चित इस शब्द का अर्थ है अच्छा सजाया हुआ पच्छो एक दिन इसी पंघट पर तीन स्थ्रिया पानी भर रही थी वे अपने अपने लाड़ले के गुणों का बखान कर रही थे अर्था अपने बेटों का वर्नन कर रही थी तारीफ कर रही थे उसमें से एक स्थ्री बोली बहन मेरा सपूद बड़ा विद्वान है सपूद इस शब्दकार था मैंने आपको पहले भी बताया गुणवान पुत्र पिद्वान अर्थात पंडित होशियार वह जो पाईली स्त्री का बेटा था बच्छो जब से शहर से पढ़कर आया था चारों और उसकी धूमच थी वह कहती है कि उसका पुत्र बड़े बड़े ग्रन पढ़ लेता है अकाश के तारों को देखकर उनके नाम बता देता है देश विदेश की सभी बातों का उसे पता है दूसरी ने जोश में अर्था दूसरी स्त्री ने उस साह से चट से आगे बढ़कर कहां अरे सकी मेरे लाल जैसा बली तू दस-पाच गाओं में देखने को भी नहीं मिलेगा बली अने बलवान पास सो दंडब बैठक वह रोज सुबह लगाता है अखाडे में जब ताल ठोक कर उतर पड़ता है तो बड़े बड़े पहलवान तक उसका मुकाबला करने से घपराते है वह मेरा सपूत है जोश इस शब्द का अर्थ है उस साह जट इस शब्द का अर्थ तूरंत सकी याने सहे ली बली का अर्थ मैंने आपको भी बताया बली अर्थात बलवान पहलवान दंड बैठक जिसे हम सिट अपस कहते है उठक बैठक खाड़ा याने मल युद्ध कुष्टी करने का स्थान और ताल ठोकना याने लड़ने के लिए ललकारना मुकापला अर्थात प्रतियोगिता छात्रोपन घड पर तीन स्थरिया पानी भर रही थी एक स्थरी ने तो बता दिया कि उसका सफुत बड़ा विद्धान है तो दूसरी स्थी बोरल रही थी कि उसका पुत्र बली है याने बलवान है और अब तीसरी स्त्री की बारी थी पर वह चूप रही इस पर दोनों स्त्रिया उसे कहती है कि बहन तुम क्यूँ चूप हो लगता है तुम्हारा लड़का कपूत निकला कपूत अर्थात दुर्गुणी पुद्र तब वह स्त्री बिना किसी जोश या गर्व के साथ कहती है कि बहनो सपूत या कपूत जैसे शब्तों मैं नहीं समझती पर मेरा लाल यानि की मेरा बेटा मेरे लिए बहुत अच्छा है वह सीधे साधे सबाओ का साधारण किसान है किसान याने फार्मर है साधारण अर्थात मामूली सीधे साधे याने सरल वह दिन बर खेट में जूता रहता है शाम को घर का काम करता है आज बहुत कहने सुनने पर वह मेला देखने गया इसलिए मुझे पानी भरने आना पड़ा तीनों स्त्रिया बात करकर अपने अपने सिर पर घड़ा रखकर चल पड़ती है अभी वे दो चार कदम आगे चलती है तो पहली स्त्री का पुत्र आता हुआ दिखाई देता है पास आते ही वह अपने मा से कहता है कि व्याख्यान देने जा रहा हूँ बोजन वही करूंगा और यहाँ काखर वह तीजी से चला जाता है व्याख्यान याने भाशन अब दूसरी स्त्री का भी पुत्र जो पहलवान होता है वह भी अथा हुआ दिखाई देता है वह मत वाले हाथी की तरह जूम रहा होता है वह अपनी मां से कहता है कि आज दंगल में मैंने एक नामी पहलवान को बूरी तरह पचाड़ा है दंगल अर्थात कुष्टी नामी इस शब्द का अर्थ है प्रसिद्ध पचाणना याने हराना पानी लेकर जल्दी घर पहुचना मुझे जोरो की भूक लगी है ऐसा कहे कर वह घर की और बढ़ जाता है अन्तमे याने आखेर में तीसरी स्तरी का पुत्र भी वहाँ आ पहुचता है वहाँ बढ़ा ही सीधा साथा होता है जातरो आते ही वहाँ अपने मा के सीर से घड़ा उतार कर अपने सीर पर रख लेता है और मा से कहता है कि मा तुम क्यों पानी भरने चलियाए मैं तो आई रहा था मा से घड़ा लेकर वहाँ उस सहां के साथ घर की और चल पड़ा अब यह देखकर अन्य दोनों स्त्रियों का सेर संकोच से जुग जाता है संकोच अर्था लच्चा उन्हें बोध हो जाता है कि कर्तव्य और सेवा के बिना ग्यान एवं बल अधूरे है बोध इस शब्द का अर्थ है ग्यान समझ वे समझ गई कि सपूद तो तीसरी स्त्री का बेटा ही है तो इस प्रकार बच्चों हमने अभी तक कविता क्रमांक 11 वीरो को प्रणाम और पाट क्रमांक 12 सपूद इनका जो पहले अध्यन किया था उसे हमने फिर से एक पार रिवाइस किया है अब हम बढ़ते हैं आगे पेज नंबर 43 पार्ट क्रमांक 13 की तरफ पेज नंबर 43 पढ़ो और बोलो पार्ट क्रमांक 13 राष्टिय त्योहार राष्टिय त्योहार अर्थात नैशनल फेस्टिवल पच्चो प्रस्तुत पार्ट में विध्यार्थी राष्टिय त्योहार पर बाचित कर रहे है यहां एक समवाधात्मक पार्ट है एक बातों की चर्चा एकांकी के रूप में प्रस्तुत की गई है ज्यान, आकांगशा, त्रम्बक और शितिच राष्टिय त्योहार पर चर्चा करते हैं ज्यान कहता है कि स्वतंत्रता दिवस एवं गणतंत्र दिवस हमारे राष्टिय त्योहार है बच्छों आप सभी को बता है स्वतंतरता याने आजाती दिवस याने दिन गणतंत्र याने प्रजातंत्र तो Independence Day and Republic Day ये हमारे National Festival है अब इन बातों की चर्चा हमने भी पहले ओनलाइन लेक्चर में की है बच्छों कि हम स्वतंतरता दिवस एवं गणतंत्र दिवस क्यों मनाते हैं तो ज्यान के इस बात पर स्वतंतरता दिवस एवं गणतंत्र दिवस हमारे राष्टी अत्यवार है इस पर आकांग्चा कहती है कि अमर सपूतों के अथक प्रयासों से 15 अगस 1947 को हमारा देश स्वतंत्र हुआ अमर इस शब्द का अर्थ है जो कभी मरते नहीं अथक इस शब्द का अर्थ बीना थके प्रयास याने प्रयत्न तो आकांग्शा की इस बात पर तरंबग कहता है कि यह दिन स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है 26 जन्वरी 1950 को इस देश में लागू किया गया अर्थात आजादी स्वतंत्रता मिल्ले के पाद बड़ी लगन याने लगाउ प्रेम के साथ देश का सव्वीधान याने विवस्ता बनाई गयी और उस विवस्ता को सव्वीधान को 26 जन्वरी 1950 को इसे देश में लागू किया गया तब आकांचा कहती है कि इसलिए 26 जनवरी का दिन गणतंत्र दिवस की रूप में मनाया जाता है तो बच्चों आपको भी पता चल गया होगा कि हम स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस क्यों मनाते हैं अब आगे हम जानेंगे कि किस प्रकार मनाया जाता है या फिर 26 जनवरी और 15 अगस के दिन क्या क्या होता है शितिच कहता है कि 26 जनवरी और 15 अगस के दिन और क्या क्या होता है तब इस बात पर ग्यान कहता है राष्टिय त्योहर वाले दिन राष्ट दोच फैराते हैं, राष्टिय गित गाते हैं, राष्ट, जिला, शहर, काव, तता विद्यालियों में इन त्योहरों को धूम दाम से मनाते हैं, प्रभात फेरिया निकालते हैं, जगर-जगर सजावट और रोशनी की जाती है, राष इस शब्द का अर्थ है शोबा, रोशनी याने उज्जाला टितिच कहता है यहाँ आज़ादी बड़े संगर्षों के बाद मिली है, हमें इसकी रक्षा करनी है संगर्ष याने लड़ाई तब तरंबग कहता है हाँ, हमें स्वतंतरता सेनानियों के बलिदान को सदयवयाद रखना होगा सदयवयाद याने हमेशा अपने तिरंगे का सम्मान करना हमारा कर्टव्य है तिरंगा याने तीन रंगों वाला राष्टतवच तो बच्चो हमें अपने तिरंगे का पूरी तरह से सम्मान करना है आदर करना है अखिर में आकांचा कहती है कि राष्टिय त्योहारव पर जंडा वंदन के लिए सभी का समय पर उपस्तित होना आवश्चक है उपस्तित अर्थात हाजिर होना राष्ट गित के समय सदेव सावधान की मुद्रा में खड़े रहे और राष्टिय त्योहार हमें पूरी निष्ठा के साथ आनन पुर्वक मनाने चहिए निष्ठा अर्थात श्रद्था च्छिर्ण्स राष्टिय त्योहार इस पार्ट को भी अभी हमने रिवाइस किया है ठात्रों आज के ओनलाइन लेक्चर में हमने तीन पार्ट का रिविजन किया खविता क्रमांक 11 वीरो को प्रणाम पार्ट क्रमांक 12 सपूत जो कि एक कहानी है और पार्ट क्रमांक 13 राष्टिय त्योहार और पार्ट बाकी है जिनका रिविजन हम नेक्स्ट ऑनलाइन लेक्चर में अर्थात कल करेंगे पाठक्रमांका चौधा हाँ अ हम अलग रूप एक ब चुप चुप काड़ी उसके बाद ग्यानी और पाठक्रमांका सोला हाँ बचाओ तो आप सभी विध्यारतियों को आज यह जो तीन पाठ जिनका हमने रिविचन किया है पाठक्रमांका 11, 12, 13 इनका वाचन करना है रिडिंग करना है यह पाठ आप सभी विध्यारतियों को 5 टाइम्स रिड करना है और इसके साथ इस पाठ के आधार पर टर्म बुक नमबर फोर अर्थात कमबाइन बुक नमबर फोर में जो भी प्रशन उत्तर हमने हल किये है उसे याद करना है मैं आपको फाइनल एक्साम का पोर्शन फिर से एक बार बता रही हूँ आप सभी ध्यान पूर सुनिए बुक नमबर फोर से पाठ करमांका ग्यारह, पाठ करमांका बारह, पाठ करमांका तेरह, पाठ करमांका चोदह, पाठ करमांका पंदरह, पाठ करमांका सोलह यहाँ आपके सेकेंड समिस्टर का पोर्शन है सिलाबस है नेक्स्ट एक्जाम के लिए आप सबी को इन पार्ट का प्रिपेरेशन करना है तो थैंक्यू चिल्डरन्स धन्यवाद बच्छो Have a nice day, stay home, stay safe